नमस्कार दोस्तों, ड्रीम पफ में आप सबों का स्वागत है और आज मैं एकदम से इजी cake design लेके आई हूँ, जिसे मैंने half kg में तैयार किया है। तो केक में कितना ingredients गया, कितनी मात्रा में और प्राइस तक की सारी डिटेल मैं आपको बताने वाली हूँ। इससे पहले मैंने यहाँ कढ़ाई में बेक करके ले लिया है 200 ग्राम प्रीमिक्स को और ये बड़ा ही इजी मेथड है बेक करने का। तो आप भी मेरी तरह बिना ओवन के, बिना अंडे के घर पर केक बना सकते हैं। और यहाँ मैंने केक को एक घंटे एक घंटे के लिए इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था और अब नाइफ़ की हेल्प से मैं इसे डिमोल्ड कर रही हूँ। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि टर्न टेबल पर मैं हमेशा एक हैंकी बिछा लेती हूँ, वो इसलिए कि हमारी केक बेस स्लिप ना हो। अगर हम हैंकी या कोई कपड़ा नहीं रखते हैं तो हमारा केक बेस स्लिप कर जाता है, जिससे केक की फिनिशिंग नहीं हो पाती है। और नाइफ से मैं यहाँ कट लगा रही हूँ। अभी पूरी तरह से हमारा केक ठंडा नहीं हुआ था, थोड़ा-थोड़ा ये गर्म ही था, जिसके लिए क्रम्स किनारों से निकलने लगा। तो इसे आप जब तैयार करें तो बिल्कुल ठंडा करके तभी इसकी फ्रॉस्टिंग करें। और यहाँ मैंने थोड़ी सी क्रीम अप्लाई करके केक बेस के ऊपर अपने स्पॉन्ज के फर्स्ट लेयर को सोक कर लिया। प्लेन वाटर से सोक किया है मैंने। आप चाहें तो शुगर सिरप से इसे soaking कर सकते हैं, दूध से इसकी soaking कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ प्लेन वाटर ही लिया है। और कुछ chocolate chips को sprinkle करके टॉप वाले हिस्से को मैंने पलट करके ले लिया है और जो गैप है उसे मैं क्रीम से फिल करने वाली हूँ। और इतनी बेहतरीन हमारी घर की स्पॉन्ज है, अगर आप विदाउट क्रीम भी खाना चाहें इसे तो ये बड़ी मज़ेदार लगती है खाने में, क्योंकि एक तो इसकी बैटर को दूध से हम तैयार करते हैं और दूध दही के साथ तैयार करते हैं, जिससे एकदम मॉइस्ट रहता है अंदर तक ये। और आप देख सकते हैं कितनी जालीदार है दिखने में। इट, इट मीन्स कि जब भी हम कढ़ाई में या कुकर में या पतीले में अपने केक को बेक करते हैं तो इससे बेहतरीन तो कोई ऑप्शन हो ही नहीं सकता है। तो यहाँ फिर से मैंने ढेर सारा chocolate chips को sprinkle कर लिया है और अब फाइनल लेयर की फ्रॉस्टिंग करने वाली हूँ। तो एकदम से आज सिंपल और इजी वाली cake design लेकर के आई हूँ, जिसे कोई भी आसानी से घर बैठे बना सकता है। और अगर आपके पास कोई नोज़ल ना हो तो आप piping bag में कट लगा करके या जो हमारा बटर पेपर होता है उसमें भी कोन बनाकर आप कटिंग लगा के इस तरह की डिज़ाइन को तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थर्ड लेयर की भी soaking कर ली है और अब इसकी क्रम कोटिंग करके मैं छोड़ दूँगी पाँच मिनट के लिए फ्रीज में, क्योंकि ये वाला प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम इसकी क्रम कोटिंग नहीं करते हैं, डायरेक्ट इसकी फ्रॉस्टिंग करते हैं, तो हमारे क्रीम के ऊपर से ये क्रम्स दिखना शुरू हो जाएगा। और मेरे साथ कई बार हो चुका है ये चीज़। अब केक बेस को क्लीन कर लेना है इस तरह से, जो भी एक्स्ट्रा क्रीम है एक साफ़ सुथरे टॉवल से इसे पोंछ ले। मैंने यहाँ पोंछ लिया है और अब sunflower nozzle से मैं आज इस डिज़ाइन को तैयार कर रही हूँ। सिंपली हमें नीचे से ऊपर की ओर यूँ piping bag को चलाते जाना है और इसी डिज़ाइन से चारों तरफ हमें कवर कर लेना है। तो है ना दोस्तों आसान, किसी भी डिज़ाइन का, किसी भी फ्लेवर का केक घर पर रेडी करना। और आप भी मेरी तरह अगर Homebaker बनना चाहते हैं, हर रोज़ आप दो तीन ऑर्डर लेना चाहते हैं, तो इसी तरह बने रहिए मेरे चैनल में। मैं एकदम से सिंपल और इजी डिज़ाइन लेकर के हमेशा आपके सामने हाजिर होती रहूँगी। और दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आई रिक्वेस्ट कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ड्रीम पफ पर अपलोड होने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और यहाँ इस तरह से मैंने छोटे छोटे फ्लावर को तैयार कर लिया है टॉप वाले हिस्से में। तो आप देख सकते हैं कैमरे में पूरा कवर हो जा रहा है मेरा piping bag, क्योंकि आज मेरी बेटी नहीं थी शूट करने के लिए। अभी जब मैं केक बना रही थी तो वो उसका स्कूल टाइम था, इसलिए मेरे लिए मैनेज करना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वीडियोग्राफी तो वही करती है। तो मुझे <laughs> ज़्यादा सेटिंग वेटिंग करने आता नहीं है, जितना आता है मैं उस हिसाब से कर लेती हूँ। और ये मेरी केक हो गई है तैयार। तो यहाँ इस तरह से piping bag से क्रीम छोड़ते हुए हाथ को ऊपर करते जाना है और हमारा इस तरह का फ्लावर रेडी हो जाएगा। और आज ना तो मैं अब केक को शाइनी इफेक्ट देने वाली हूँ, ना ही किसी तरह का कलर का इस्तेमाल करने वाली हूँ, वरना वो बच्चे खाएगी ही नहीं, उसे सब कुछ सफ़ेद ही चाहिए होता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ किसी भी कलर का यूज़ नहीं किया और एकदम सिंपल सा डिज़ाइन तैयार कर दिया। अब मेरे पास कुछ edible sprinkle है, कलरफुल sprinkle है, जिसका मैं इसमें छिड़काव कर रही हूँ यूँ हल्का फुल्का। और जो फ्लावर के सेंटर पे मैंने कुछ chocolate chips को डेकोरेट कर लिया है। तो कैसी लगी दोस्तों आज की वीडियो और कैसा लगा मेरा ये cake recipe, please comment section में ज़रूर कमेंट करें और यूं ही अपना प्यार बनाए रखें। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।